बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं बनाने जा रही हूँ ताहरी, जिसे हम आलू वाले चावल भी कहते हैं। ये 3 पाव मैंने चावल ले लिए जिन्हें मैंने अच्छी तरह धोकर और इन्हें मैंने भिगो दिया है ताकि ये थोड़ा थोड़ा जब तक मेरा मसाला भुनेगा तो ये अच्छे से भीग जाएंगे। आधा किलो मैंने आलू ले लिए और इन्हें मैं छोटा छोटा करके काट लूँगी। आप चाहें तो आप इससे कम भी ले सकते हैं। हमारे यहाँ ज़रा आलू ज़्यादा खाए जाते हैं, इसलिए मैंने आधा किलो ये आलू लिए। मीडियम साइज़ के 2 प्याज ले लिए हैं और इन्हें भी मैंने बारीक करके काट लिया है। ये 2 बड़े साइज़ के टमाटर हैं जो मैंने काट लिए हैं। अब मैं आपको बताती हूँ कि इसमें मसाले कौन से पड़ेंगे। सबसे पहले ये आप नमक ले लें, 2 चाय के चमचे, 1 चमची ये कुटी हुई मिर्च है, 1 चमची ये पिसी हुई मिर्च है, 1.5 चमचा ये हल्दी है, कुटा हुआ ये धनिया है 2 चमचे, 1 चाय का चम्मच ये ज़ीरा है, 8-10 ये काली मिर्चें हैं, ये 7-8 लौंगे हैं, ये 2-3 दालचीनी है बड़ी, और ये 3-4 मैंने इसमें बड़ी इलायची डाली है। ये 6-7 हरी मिर्चें हैं, ये आधा कप ऑयल है। अब मैं अपना ये <clears throat> Tahari जो है बनाने स्टार्ट करती हूँ, फिर मैं आपको बताऊंगी कि ये चीज़ें कैसे यूज़ होंगी। इसमें पिसा हुआ गरम मसाला हम बिल्कुल यूज़ नहीं करते, इसलिए कि वो उससे ये जो ताहरी है उसका रंग ख़राब हो जाता है। वो येलो कलर की, पीले रंग की हो ताहरी तो खाने में बहुत मज़ा आता है, इसलिए मैंने इसमें बिल्कुल भी पिसा हुआ गरम मसाला यूज़ नहीं किया। मैं ये बताना भूल गई थी कि 2 चमचे 2 टेबल स्पून लहसुन अदरक भी पड़ेगा पिसा हुआ। मैं इसमें सबसे पहले ऑयल डालूँगी, ये आधा कप इसमें ऑयल पड़ेगा। फिर इसमें मैं ये प्याज डाल दूँगी और थोड़ा चलाऊँगी जब तक ये ब्राउन होगी, तो फिर मैं इसमें दूसरी चीज़ें शामिल करूँगी। ये प्याज ब्राउन हो रही है तो उसके साथ अब मैं ये चीज़ें डालना शुरू करती हूँ। ये मैंने सबसे पहले इसमें ज़ीरा डाला, फिर मैंने इसमें ये लौंगे डाली, ये काली मिर्चें हैं, ये इसमें बड़ी इलायची और दालचीनी इसमें शामिल है। इसको अब मैं ज़रा थोड़ा भून लूँ और मैंने आंच हल्की कर ली ताकि प्याज जो है वो ज़्यादा काली ना हो। अब इसमें मैं ये लहसुन अदरक डाल रही हूँ, साथ में इसके लिए मैंने नमक शामिल कर दिया है। ये कुटी हुई मिर्चें, ये सुर्ख मिर्च 1 चमचा चाय का, ये हल्दी, हल्दी ज़रा ज़्यादा ताहरी में डालते हैं तो ये 1.5 चमचा मैंने चाय का लिया है। और इसके साथ मैं ये साबुत धनिया भी डाल दूँगी। इसको ज़रा सा भूनने के बाद मैं इसमें टमाटर डालूँगी, थोड़ा सा पानी भी डाला मैंने। अब मैं इसमें ये टमाटर डाल रही हूँ। टमाटर डाल के थोड़ा सा चलाने के बाद मैं इसमें साथ आलू डाल दूँगी ताकि वो भी गल जाए। लेकिन ज़रा थोड़ा मैं इसको भून लूँ मसाले को। ये मेरा थोड़ा सा मसाला भून गया। अब मैं इसमें ये आलू शामिल करूँगी। आलू मैंने छोटे छोटे काटे, क्योंकि अगर आप बड़े बड़े आलू काटें तो उसका जायका नहीं आता। अब इस हर आलू में इसका जो है ना वो अच्छे से जायका आएगा। थोड़ा सा चला के इसको ये ज़रा सा भून लें। ये मेरे आलू थोड़े से इसके साथ मसाले के साथ भून गए। अब मैं इसमें तकरीबन ये इतना पानी डालूंगी कि ये ज़रा आलू थोड़े से इसमें छुप जाएं। आलू भी फिर साथ तकरीबन 1.5 गिलास पानी मैंने डाला है। इसमें आलू भी साथ गल जाएंगे और टमाटर भी गल जाएंगे। इसको तकरीबन मैं 10 मिनट के लिए छुपा देती हूँ। जब तक ये थोड़ी देर में ये आलू गल जाएंगे तो फिर मैं इसमें चावल डालूंगी। माशाल्लाह ये मसाला बिल्कुल भुन चुका है, आलू भी गल गए, बिल्कुल ये तैयार है। मैं इसमें ये साथ में थोड़ी ये हरी मिर्चें, 6-7 हरी मिर्चें ये भी डाल दूँगी। थोड़ा इससे बहुत अच्छा टेस्ट आ जाता है। बिल्कुल ये भुन के तैयार हो चुकी है। अब मैं इसमें चावल डाल के इसको तकरीबन जब तक ये दम नहीं हो जाती इसको पकाऊंगी। आलू बिल्कुल गल गए हैं, ये देखिए ये बिल्कुल आलू गल गए और टमाटर भी सारे गल चुके हैं। अब मैं इसके साथ ये अभी इसमें ये चावल डाल दूँगी। डाल के इसमें मैं ये तकरीबन 5 गिलास पानी है, क्योंकि ये 3 गिलास चावल थे। अगर इसे मैं भिगोती ना तो मैं इसमें 6 गिलास से थोड़ा सा कम पानी डालती, लेकिन मैं अब इसमें सिर्फ पूरे 5 गिलास पानी डालूंगी। ये इन्हीं पानी में पक के जो है वो गल जाएंगे। ये देखिए ये बिल्कुल इतना पानी होना चाहिए कि इसमें चावल डूब जाएं। अगर ये मैंने भिगोए ना होते तो मैं इसमें तकरीबन 6 गिलास ही पानी डालती। अब मैं इसे छुपा दूंगी और इसके पकने का इंतज़ार करूँगी। ये देखिए ये चावल माशाल्लाह तैयार होने वाले। ये इसमें पानी के बुलबुले आने लगे हैं। जब पानी में बुलबुले आने लगे तब आंच करके कम करके इसको दम दे देना चाहिए। मैंने इसका नमक चखा था तो नमक ज़रा कम था, तो मैंने इसमें 1 चमचा और डाला, क्योंकि चावल और आलू की वजह से चीज़ों की क्वांटिटी को थोड़ा ज़्यादा करना पड़ता है, इसलिए नमक मैंने इसमें और मिलाया। अब ये तकरीबन बस ये 10-15 मिनट में इसे दम दूंगी। अब ये देखिए पानी के जो बुलबुले आ रहे हैं तो इसका मतलब ये है कि ये अब ये तैयार होने को है, इसलिए आप इस वक्त इसे दम लगा दें। और यही सही टाइम होता है कि इसका पानी खुश्क नहीं हो और ये इसी अपने फिर पानी में ये जितने चावलों में कमी रह गई है ये सब इसी में गल जाएगी।
अब ये मेरे चावल अल्हम्दुलिल्लाह तैयार हो गए हैं, बिल्कुल ये बिल्कुल तैयार है। मैं इन्हें डिश आउट करूँगी। बहुत अच्छे से गल गए, आलू भी गले हुए। मेरे चावल तैयार हो गए। इसके साथ मैंने मिर्चों का अचार है, आम का अचार है, ये सलाद है। इसमें मैंने टमाटर नहीं डाले क्योंकि मैंने इसमें सिरका डाला है और ज़ीरे वाला दही है। इसके साथ आप ये खाएं और इसके साथ हरे धनिए की और पुदीने की भी चटनी आप बना लें तो वो बहुत अच्छी और बहुत मज़े की लगेगी। अल्हम्दुलिल्लाह मेरा खाना तैयार हो गया है, अल्हम्दुलिल्लाह।